सो गाइस Instagram reels पर और टिकटॉक पर एक ट्रेंड बहुत ज़्यादा वायरल कर रहा है, जिसमें वीडियो पर लिखा हुआ होता है फ्लैश अलर्ट या FLASH WARNING, और उसके बाद में उसके कलर चेंज होने लगते हैं। तो आप ये वीडियो स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। तो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इस वीडियो को हम किस तरीके से एडिट कर सकते हैं। So hey guys, this is Asif and you are watching Ashu Ki tech. Don't forget to like and subscribe this channel because यहाँ पर आपको फ्रेश कंटेंट मिलता है। इस वीडियो को एडिट करने के लिए आपको अपने Kinemaster को ओपन कर लेना है और वहाँ पर जाकर जो वीडियो आपने शूट की थी वो नाइन रेशियो सिक्सटीन में आपको ऐड कर लेनी है। तो गाइज़ मैं यहाँ पर ऐड कर लेता हूँ और यहाँ पर मैंने ओपन कैमरे से वीडियो शूट की थी तो मैं यहाँ से इसको ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको यहाँ पर रिमूव कर देना है। तो मेरी वीडियो जो है गाइज़ यहाँ से स्टार्ट होती है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करके इसका जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको रिमूव कर देता हूँ। तो यहाँ से ये कट हो गया। उसके बाद में इसको कट कर देते हैं। फिर उसके बाद में गाइज़ यहाँ पर मैं यहाँ पर जहाँ से मुझे अपना करेक्टर लेना है तो वहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। गाइस ये यहाँ पर आ गई। इसका जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसके बाद में मैं इसको भी क्रॉप कर देता हूँ। और गाइस उसके बाद में आपको टैप कर देना है और यहाँ से आपको एक फ़ोटो का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से कैप्चर एंड सेव पर क्लिक कर देना है। तो इसकी एक फ़ोटो निकल कर आपके गैलरी में सेव हो जाएगी। और गाइस उसके बाद में इसको जो है कट नहीं करना है, इसको सीधा मिनिमाइज़ कर देना है। गाइस इसके बाद में आपको अपने PicsArt को ओपन कर लेना है। इसके बाद में इसको स्किप करना है, प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है, एडिट फोटो पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपने जो PicsArt से फ़ोटो ली थी उस पर क्लिक करना है, वो फ़ोटो यहाँ पर ऐड हो जाएगी। उसके बाद में आपको एक स्टिकर का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर सर्च करना है गोकू। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने पहले से भी सर्च कर रखा है, आप सर्च कर सकते हैं जी ओ के यू. उसके बाद में आपके जितने भी करेक्टर हैं वो आ जाएंगे, आप यहाँ से ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर फर्स्ट ये वाला करेक्टर ले लेता हूँ। उसके बाद में गाइज़ इसको आपको जो है ना बड़ा कर लेना है अपने फ़ोटो के हिसाब से, जो कि बेटर लगे। मैं इसको कर लेता हूँ। तो मैंने इसको इतना बड़ा कर लिया है यहाँ पर, इसको मैं थोड़ा नीचे करके रखूँगा। उसके बाद में आपको इसकी ओपेसिटी को जो है कम कर लेना है, जिससे कि आपका फ़ोटो जो है दिखने लग जाए। उसके बाद में आपको एक इरेज का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको इरेज के ऑप्शन में फिर से क्लिक करना है। यहाँ पर इसकी जो हार्डनेस है उसको आपको थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है, 85 तक आप कर सकते हैं। इसके साइज़ को आपको थोड़ा कम कर लेना है। उसके बाद में गाइस इसको जो है आपको इरेज करना है, जो कि जो पार्ट आपके ऊपर आ रहा है उसको इरेज करना है बस। तो मैं यहाँ पर इसको इरेज कर लेता हूँ, आपको जूम करके इसको इरेज कर लेना है अच्छे तरीके से।
Hold me close till I Get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
इस तरीके से क्रॉप करने के बाद में आपको जो है राइट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में इसकी ओपेसिटी को हंड्रेड परसेंट कर देना है जैसे कि पहले थी। उसके बाद में इसको राइट कर देना है। इसी तरीके से आपको दूसरा स्टिकर भी यहाँ पर ले लेना है।
We'll ever trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
उसके बाद में राइट पर क्लिक करना है, इसकी ओपेसिटी को हंड्रेड परसेंट कर देना है। तो गाइस ये हमारी जो हमारी इमेज थी वो तैयार हो गई है। राइट पर क्लिक करना है। उसके बाद में गाइस आपको यहाँ पर जाना है ड्रॉ में। ड्रॉ में जाने के बाद में इसको ड्रॉ पर क्लिक करना है और यहाँ से इसको सेव करना है, क्योंकि वहाँ से क्वालिटी कम आती है। यहाँ से आप सेव करेंगे तो इसकी क्वालिटी जो है वैसी की वैसी ही रहेगी। तो यहाँ पर सेव इमेज पर क्लिक कर देना है, आपकी फ़ोटो जो है वो सेव हो गई है। इसके बाद गाइज आपको मेगा फ़ोटो में जाना है। आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर हमारी जो ऐप है वो खुलकर सामने आ गई है। आपको कैमरा शो हो रहा होगा, यानी आपका जो फ्रंट कैमरा है वो चल जाएगा इससे। उसके बाद में आपको स्लाइड करते जाना है और यहाँ पर वो वाला इफ़ेक्ट आपको यूज़ करना है जो कि ट्रेंड में चल रहा है। ये आ गया वो इफ़ेक्ट, फोर्थ नंबर पे है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से इमेज वीडियो लाइब्रेरी पर क्लिक करना है। उसके बाद में गाइज़ आपको जो फ़ोटो आपने PicsArt से एडिट की थी उस फ़ोटो को यहाँ पर ले लेना है। तो ये फ़ोटो हम यहाँ से ले लेते हैं। फ़ोटो हमारी आ गई, राइट पर क्लिक करेंगे, क्लिक कर दिया। उसके बाद में आपको जो है जो इसकी स्पीड है इसको बढ़ाना है आपको, इस स्पीड को। तो मैं इसकी स्पीड को जो है बढ़ा देता हूँ। इस तरीके से आप ऊपर लेके जाएंगे तो इसकी स्पीड बढ़ जाएगी। तो गाइस यहाँ पर इसकी फुल स्पीड हो गई है। उसके बाद में आपको यहाँ पर एक वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी।
वीडियो रिकॉर्ड होने के बाद में आपको इसको पॉज कर देना है और ये एनकोडिंग वीडियो होने लगेगा इस पर। तो उसके गाइस गाइस आपकी वीडियो जो है सेव होकर आपकी गैलरी में आ जाएगी। उसके बाद में इसको भी क्लोज कर देना है। तो गाइस मेगा फोटो से एडिटिंग करने के बाद में आपको काइनमास्टर में जाना है, जहाँ से आपको जहाँ से आपने उसको मिनिमाइज़ किया था। उसके बाद में यहाँ पर मीडिया में जाना है और जो वीडियो अभी आपने मेगा फोटो से एडिट की थी वो यहाँ पर इंपोर्ट करनी है। उसके बाद में गाइस आपको साउंड यहाँ पर इंपोर्ट करनी है। मैंने यहाँ से इंस्टाग्राम से वो वीडियो डाउनलोड कर रखी है, आपको भी इस तरीके से डाउनलोड कर लेना है या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद में इसको एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर लेना है और डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से वो वीडियो डिलीट हो जाएगी और उसकी ऑडियो यहाँ पर रह जाएगी। उसके बाद में जितना भी एक्स्ट्रा पार्ट है ऑडियो पर क्लिक करके आपको इसको जो है क्रॉप कर लेना है। मैं यहाँ से कर लेता हूँ और यहाँ से जो है पूरी वीडियो जो है ट्रिम हो गई है और यहाँ से कंप्लीट वीडियो एडिट हो चुकी है। उसके बाद में आपको यहाँ पर लेयर में जाना है और टेक्स्ट में जाना है और यहाँ से आपको लिखना है FLASH WARNING, जो कि आपने वीडियो में देखा होगा, नॉर्मली लिखा हुआ आता है। तो मैं यहाँ पर इसको फ्लैश, FLASH WARNING या फ्लैश अलर्ट, फ्लैश अलर्ट लिख लेते हैं यहाँ पर। उसके बाद में यहाँ पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो भी इमोज आते हैं वार्निंग वगैरह के वो यहाँ पर ऐड कर लेने हैं। तो ये मैंने यहाँ पर ऐड कर लिए हैं। उसके बाद में इसको जो है आपको बड़ा करना है, यहाँ पर फ़ॉन्ट में जाना है और यहाँ से बोल्ड वाले फ़ॉन्ट कोई भी ले लेना है, राइट कर देना है। उसके बाद में गाइस इसको जो है आपको ऊपर की साइड में रखना है, इसका कलर आपको चेंज करना है। कलर मैं इसका चेंज कर लेता हूँ, यहाँ पर ये कलर है इसका और इसको मैं कर लेता हूँ रेड। आपको भी अपने हिसाब से कलर कर लेना है जो आपको बेटर लगे। मैंने यहाँ पर इसका कलर कर लिया है। उसके बाद में मैं यहाँ पर इसका जो बैकग्राउंड है उसको थोड़ा सा हाईलाइट कर दूंगा जिससे कि ये अच्छे तरीके से दिखाई देगा। तो मैं यहाँ पर क्लिक करके इसको मैंने वाइट कर लिया है और यहाँ पर जितनी भी इसकी लेयर है इसको जो है पूरा एंड तक लेकर चले जाना है ड्रैग करके। उसके बाद में वीडियो जो है हमारा एडिट हो गया है और एडिट होने के बाद में जितना भी यहाँ पर जो हमने जो FLASH WARNING वाली वो बनाया था इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से इसको क्रॉप कर देना है। तो ये वीडियो जो है हमारी, जो हमारा जो टेक्स्ट लगाया है वो हमारा सिर्फ नॉर्मल वीडियो पर रहना चाहिए, बाद की वीडियो पर वो टेक्स्ट नहीं रहना चाहिए। उसके बाद में वीडियो हमारी एडिट हो चुकी है। यहाँ पर शेयर के बटन में जा और इसको करना है।
गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम, आपका कोई भी सजेशन होता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम कर सकते हैं। स्क्रीन पर आपको दो वीडियो शो हो रहे होंगे, आप इन वीडियो को भी वॉच कर सकते हैं। तो फिलहाल गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।